हेलो फ्रेंड्स, प्रीवियस वीडियो में मैंने 108 तो क्वेश्चन सॉल्व करवाए थे। अब जो फर्दर क्वेश्चंस हैं वो इस वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रही हूँ। तो स्टार्ट करते हैं, 109 से क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, structuring interior space involves analysis of the following. इसका आंसर है आंसर 4। देख लेते हैं इसमें क्या कौन कौन से ऑप्शन दिए गए हैं। ए बी एंड सी, मतलब कि जो पहला है वो है नंबर ऑफ ऑक्यूपेंट्स, दूसरा है minimal space required for activities और तीसरा है relationship of different spaces with one another. इसमें क्वेश्चन ये है कि जब आप इंटीरियर स्पेस को स्ट्रक्चर करते हो, उसको डिजाइन करते हो, तो उस समय आप किन किन चीज़ों को एनालाइज करोगे। तो पहले ऑक्यूपेंट्स कितने हैं उनको एनालाइज करना, फिर उसके बाद एक्टिविटी के लिए कितने कम से कम स्पेस की ज़रूरत होगी उसकी एनालिसिस करना, और फिर जो अलग-अलग स्पेस है उनका एक दूसरे से क्या संबंध है उसको एनालाइज करना, उसी के बेसिस पर जो है स्ट्रक्चर को तैयार करना। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। There is sufficient research evidence to show that consumption of foods high on sugar may lead to the following in children. Means कि आ, कुछ सफिशिएंट रिसर्च एविडेंस हैं जो कि ये शो करते हैं कि आ, जिन फूड में शुगर का अमाउंट अधिक होता है, अगर उन फूड को बच्चे कंज्यूम करते हैं तो उनमें डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम हो सकती हैं। अब देखते हैं वो कौन कौन सी प्रॉब्लम है। सेकंड है ए बी एंड सी, मतलब पहला है कि वो हाइपर एक्टिव हो सकते हैं, दूसरा है वो एग्रेसिव नेचर के हो सकते हैं, तीसरा है इन अटेंटिवनेस, मीन्स कि वो लापरवाह हो सकते हैं, वो काम पर कम ध्यान देते हैं। सो, ये थे आंसर। अब आते हैं नेक्स्ट पर। A school teacher notices that one of his students is regularly copying incorrectly from the board. What assessment will be recommend to the parents? Means एक स्कूल टीचर है वो ये नोटिस करता है कि उसका एक स्टूडेंट बोर्ड से लगातार वो इनकरेक्ट कॉपी कर रहा है, तो वो उनके पेरेंट्स को कौन सा असेसमेंट सजेस्ट करेंगे। आंसर है इसका थर्ड। देख लेते हैं ए सी एंड डी। पहला है कि विजन, मतलब दृष्टि से रिलेटेड वो असेस करने के लिए बोलेंगे, और फिर सी है इंटेलेक्चुअल फंक्शनिंग, मीन उनकी बौद्धिक क्षमता से रिलेटेड असेसमेंट को रिकमेंड करेंगे, और तीसरा है डिसलेक्सिया, जो कि एक लर्निंग प्रॉब्लम है, इसको असेस करने के लिए रिकमेंड करेंगे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Which criteria are used in legislations for treating juveniles differently from young adults? Means जब बच्चे कोई क्रिमिनल एक्ट करते हैं तो उनको जुवेनाइल एक्ट के तहत उन पर जो है कार्रवाई की जाती है। अब इसके लिए जो लेजिस्लेशंस मीन्स कानून में जो है उन उन पर जो है जो ट्रीटमेंट किया जाता है वो यंग एडल्ट से डिफरेंट होता है, तो वो किन किन क्राइटेरिया को ध्यान में रख करके उन पर अलग ट्रीटमेंट किया जाता है। तो इसका आंसर है third, A C and D. पहला है कि फिजिकल डेवलपमेंट, मतलब उनका जो शारीरिक विकास है, शारीरिक विकास है जो कि उन एडल्ट से डिफरेंट होता है, तो उसको ध्यान में रखा जाता है। फिर है इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट, जो उनका बौद्धिक विकास है वो भी डिफरेंट होता है। और फिर है सोशियो इमोशनल डेवलपमेंट, मतलब जो उनकी सामाजिक भावनात्मक विकास है वो भी उनसे डिफरेंट होता है। तो इन तीन चीज़ों को ध्यान में रख करके उन पर अलग ट्रीटमेंट किया जाता है। फिर है use of ICTs for development is limited in India because of, mean ICT का मतलब है इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। हमारे इंडिया में जो आईसीटी का यूज़ है डेवलपमेंट के लिए, विकास के लिए आईसीटी का बहुत ही लिमिटेड यूज़ किया जाता है। क्यों, इसका रीज़न क्या है? तो पहला है ए एंड बी, यानी पहला है कि पुअर टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर और दूसरा है इलिटरेसी ऑफ पीपल। मतलब पहला तो रीज़न ये हो गया कि लोग अशिक्षित हैं, इस वजह से वो आईसीटी का यूज़ कर ही नहीं पा रहे हैं। और दूसरा है कि अगर वो शिक्षित भी हैं, लिटरेट भी हैं, तो उनको प्रॉपर स्ट्रक्चर नहीं मिल पा रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं मिल पा रहा है, जिससे कि वो आईसीटी का जो है अच्छे से यूज कर पाएँ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है एडवोकेसी इज, एडवोकेसी क्या है? इसका आंसर है दो, दूसरा बी एंड सी। बी से बी है कि dependent on a plan strategy, जो एडवोकेसी है वो एक जो सुनियोजित योजना है उस पर डिपेंड करती है। और दूसरा है to highlight priority issue before decision makers, और जो डिसीजन मेकर्स हैं उनके सामने कौन सी, मतलब कौन से इशू जो प्राथमिक, जो कि महत्वपूर्ण है, जो इशू महत्वपूर्ण है उनको हाईलाइट करता है ये। अब है a non formal educator develops a lesson plan for each session to, मतलब एक जो नॉन फॉर्मल एजुकेटर है वो एक लेसन प्लान डेवलप करता है प्रत्येक सेशन के लिए। अब वो ऐसा क्यों करता है, लेसन प्लान क्यों डेवलप करता है, किस लिए? तो इसका आंसर है फोर, देख लेते हैं। फोर में है B C and D, okay, B C and D, यानी कि बी है एडॉप्ट डेफिनेट ऑब्जेक्टिव्स, मीन्स कि एक निश्चित जो है उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए ऐसा करता है। फिर दूसरा है present material in a logical sequence, और जो भी मटेरियल्स हैं उनको एक लॉजिकल तार्किक रूप से जो है प्रेजेंट करने के लिए ऐसा करता है। और तीसरा है इवेलुएट द लर्निंग आउटकम्स, और जो भी सीखने के बाद जो भी रिजल्ट मिल रहा है, जो फीडबैक मिल रहा है, जो आउटकम्स मिल रहे हैं उनको इवेलुएट करने के लिए, मूल्यांकन करने के लिए ऐसा करता है।
फिर which of the following are important for maintaining credibility of news, means news की, अ, विश्वसनीयता को मेंटेन करने के लिए क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। तो इसका आंसर है थर्ड, देख लेते हैं, A B C and E. Okay, तो पहला है प्रिसीजन, यथार्थता, कित-, वो न्यूज़ कितनी यथार्थ है, ठीक है। दूसरा है एक्यूरेसी, एक्यूरेसी मतलब कि कितना एक्यूरेट है वो, सटीक है। तीसरा है टाइमलीनेस के अकॉर्डिंग, और चौथा है रिलायबिलिटी, कितनी वो न्यूज़ विश्वसनीय है। तो इन सब पर वो डिपेंड करता है, उसकी जो इस विश्वसनीयता है वो इस पर डिपेंड करती है। अब है next question, determination of sample size in research is based on, मतलब रिसर्च में जो सैंपल साइज को, अ, निर्धारित किया जाता है, उसका निर्धारण होता है डिटर्मिनेशन, तो वो किस बेसिस पर होता है, उसका आधार क्या है। तो इसका आंसर है second, B C and E. B है डिजायर्ड कॉन्फिडेंस लेवल, फिर है सेकंड एस्टिमेटेड स्टैंडर्ड डेविएशन, और फिर डी है null hypothesis and alternative hypothesis, इन पर आधारित होता है। Which of the following are the general ethical principles according to APA? Okay, तो एपीए के अकॉर्डिंग जो है, अ, एथिकल प्रिंसिपल कौन-कौन से हैं? वन मिनट, ओके, तो सॉरी, इसका आंसर है वन एंड टू, यानी कि A D E F and G. देख लेते हैं कौन कौन सा है। A bene, beneficence and non, uh, non maleficence, ठीक है, ए, फिर है डी क्रेडिबिलिटी, ई जस्टिस, फिर एफ है इंटीग्रिटी और जी है रेस्पेक्ट। मतलब कि ये पाँच चीजें हैं जो कि एपीए के अकॉर्डिंग ये एथिकल प्रिंसिपल में आती हैं। एपीए का फुल फॉर्म है, अ, अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन।
अब आते हैं एसेसर रीजनिंग पर। Undernourished mothers can successfully breast feed, मतलब आ, ये कहा गया है कि जो अंडर नरिश्ड मदर होती हैं वो मतलब सफलतापूर्वक ब्रेस्ट, ब्रेस्ट फीड करवा सकती हैं। इसका रीज़न है कि quality and quantity of breast milk may not be affected in severe malnutrition. Means कि अगर वो ब्रेस्ट फीड करवाती हैं देन उस जो ब्रेस्ट मिल्क की क्वांटिटी और उसकी क्वालिटी जो है सीवियर मालन्यूट्रिशन में अफेक्ट नहीं हो सकती है, इससे अफेक्ट नहीं होती है। ठीक है, तो देख लेते हैं, ये है दोनों ही करेक्ट हैं, पहला भी इसका एसर्शन भी करेक्ट है और रीजन भी करेक्ट, सॉरी पहला आंसर है इसका कि जो undernourished mothers can successfully breast feed, मतलब कि जो अंडर नरिश्ड मदर है वो सक्सेसफुली ब्रेस्ट फीड करा सकती हैं, बट जो इसका रीज़न है वो गलत है कि अगर सीवियर मालन्यूट्रिशन होगा मदर को तो जो उनका ब्रेस्ट मिल्क की उसकी क्वांटिटी और क्वालिटी उस पर अफेक्ट हो सकता है, वो अफेक्टेड हो सकते हैं क्योंकि वो मालनरिश्ड हैं, मतलब कि उनको सीवियर प्रॉब्लम है तो इससे वो अफेक्टेड हो सकती हैं। अगर ज़्यादा वो मतलब लेवल ये कम है तब बहुत ज़्यादा तब इफेक्ट नहीं पड़ सकता है अगर सीरियस कंडीशन नहीं है, बट अगर सीरियस है तो फिर इनका उनके, अ, ब्रेस्ट फीडिंग पर इफेक्ट जरूर पड़ेगा। अब है कि nano technology can be applied in the manufacture of anti static garments, कि जो एंटी स्टैटिक, अ, गारमेंट्स की मैन्युफैक्चरिंग की जाती है तो उनमें नैनो टेक्नोलॉजी को अप्लाई किया जाता है। अब इसका रीज़न ये है कि nano technology develops an anti static membrane on the garment which protects the wearer from electrostatic charges. Means जो नैनो टेक्नोलॉजी डेवलप की जा रही है ये क्या करती है, जो, अ, गारमेंट्स पर एक एंटी स्टैटिक मेम्ब्रेन डेवलप कर देती है जो कि उन्हें इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्जेस से प्रोटेक्ट करता है। आप देखते हैं इसका पहला आंसर है both A and R are correct, यानी कि दोनों ही सही हैं। अब आते हैं नेक्स्ट पर, counterfeit and knockoff are same type of products. Mean जो counterfeit और knockoff है ये सेम टाइप ऑफ प्रोडक्ट्स होते हैं। इसका रीजन ये है कि they are both imitations of the original but don't carry the labels and trademarks of the original. Reason ये दे रहे हैं कि वे मतलब दोनों ही जो है ओरिजिनल को इमिटेट करते हैं बट जो उनका ट्रेडमार्क है, ओरिजिनल का ट्रेडमार्क है, उनका लेबल है, उनको कैरी नहीं करते हैं। इसका आंसर है सेकंड, यानी कि A and R both are incorrect, दोनों ही गलत है। अब ये देख लेते हैं कि ये होते क्या हैं। ठीक है, तो Counterfeit, knockoff and pirate, तीनों चीज़ें देखते हैं। जो counterfeit होता है इसमें क्या होता है कि वो जो है प्रिटेंड करते हैं कि वो रियल थिंग्स हैं, कि वो ओरिजिनल हैं। ये डिज़ाइनर्स के जो उनका जो ब्रांड लेबल है, उनका जो सिग्नेचर सिंबल है, उन सबको जो है ये कॉपी करते हैं। ठीक है, such as interlocking C's on an authentic Chanel handbag और the Apple logo of an authentic Apple product. ठीक है, जैसे कि ऑथेंटिक जो एप्पल प्रोडक्ट्स होते हैं उन, उस पर एप्पल का लोगो होता है, तो इस तरीके से वो उनका जो ट्रेडमार्क है, उनका जो लेबल है, दोनों को कॉपी करते हैं, जिससे कि वो खुद के प्रोडक्ट तो दिखाते हैं कि वो रियल हैं, जबकि वो fake होते हैं। ठीक है, ये counterfeit हो गया। और knockoff में क्या होता है कि वो जो जो भी ओरिजिनल डिज़ाइन है उनको क्या करते हैं, उनको ओवरऑल लुक को जो है इमिटेट करते हैं, लेकिन वो उनके जो वर्ड्स हैं, उनके जो सिंबल हैं डिज़ाइनर ब्रांड्स के, जो उनका लेबल है, वो उसको कॉपी नहीं करते हैं। मतलब उनके वर्ड्स को, उनके सिंबल को, उनके लोगो को, ठीक है, उनके लेबल को, उसे कॉपी नहीं करते हैं। तो इसको जो है knockoff कहते हैं। अब देख लेते हैं पायरेसी क्या होती है। पायरेसी जो पायरेटेड गुड्स होते हैं वो मेनली मूवीज, म्यूजिक, बुक्स या फिर जो भी अदर कॉपीराइट वर्क्स होते हैं तो उनके लिए यूज़ किया जाता है। इनमें क्या होता है, ये जो भी जैसे मूवीज़ वगैरह आती हैं, म्यूज़िक आती हैं, तो जो ऑथेंटिकेट राइटर किए हैं, सिंगर किए हैं, तो वो जैसे अब मूवीज़ हैं तो वो थिएटर पर होती हैं, रिलीज़ होती हैं, ठीक है, एक, एक निश्चित डेट पर होती हैं, तो उससे पहले ही क्या करते हैं, बिना किसी परमिशन के, बिना किसी कॉपीराइट के ये जो है उनको रिलीज़ कर देते हैं, रिप्रोड्यूस कर देते हैं बिना किसी कंपनी के परमिशन के, या कंपोज़र, कंपनी, ऑथर जो भी है, ठीक है, जिनका अपना कॉपीराइट है, उनके परमिशन के बिना ही इनको जो है वो रिप्रोड्यूस कर देते हैं। तो इस तरह इससे वो बहुत प्रॉफिट कमाते हैं, बट ये इलीगल होता है। तो अब आपको समझ में आ गया कि counterfeit, knockoff और पायरेसी क्या होती है, तीनों ही अलग-अलग हैं, तो इसलिए ये दोनों ही आंसर, ये दोनों एसर्शन और रीजन दोनों ही गलत हैं। अब आते हैं नेक्स्ट पर। Cotton fabrics are dyed with reactive dyes without creating any polluted effluents. अब यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि जो कॉटन फैब्रिक्स होते हैं, ठीक है, उनको जब रिएक्टिव डाई के साथ जो डाई किया जाता है तो वो कोई भी पॉल्यूटेड, मतलब कोई भी प्रदूषक को जो है वो क्रिएट नहीं करते हैं। अब इसका रीज़न ये है कि जो reactive dye reacts with the fibre molecules by addition और सब्स्टिट्यूशन, मीन जो रिएक्टिव डाई है वो एडिशन या फिर सब्स्टिट्यूशन के द्वारा जो फाइबर मॉलिक्यूल्स हैं उनके साथ रिएक्ट करती है। अब इसका आंसर है 4। जो ए है वो इनकरेक्ट है, बट जो आर है वो करेक्ट है। मतलब कि जो ये बोल रहे हैं कि ये प्रदूषक क्रिएट नहीं करते हैं, ये चीज़ें गलत है। जबकि ये है कि हाँ वो रिएक्ट करते हैं फाइबर मॉलिक्यूल से, हाँ ये सही है। अब आते हैं फर्दर क्वेश्चन पर। एसर्शन है कि innovation is same as creativity. जो इनोवेशन मतलब जो खोज की जाती है वो क्रिएटिविटी के ही जैसी होती है। रीजन ये है creativity is the ability to generate new ideas and innovation refers to social application of the creative idea. मतलब जो क्रिएटिविटी है वो नए आइडियाज को जनरेट करने की क्षमता होती है, कैपेबिलिटी होती है, योग्यता है, ठीक है। और जो इनोवेशन है वो जो क्रिएटिव आइडियाज जनरेट हो रहे हैं उन्हीं को समाज में अप्लाई करने की योग्यता है, ठीक है। इसका आंसर है पहला, ए एंड आर दोनों, सॉरी ए जो है वो करेक्ट है लेकिन जो आर है वो इनकरेक्ट है। ओके, मीन्स जो इनोवेशन है is same as creativity, ये तो सही है, बट ये जो दूसरा इसका रीजन ये दे रहे हैं वो चीज वो जो है गलत है। अब आते हैं नेक्स्ट पर। सॉरी हम जल्दी करने की कोशिश करें जिससे कि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा ना हो और ये शॉर्ट में ही आपका कंप्लीट हो जाए सारे क्वेश्चन आज। अब ऐसा है कि bay windows project outward from the face line of the wall of a building. मतलब बिल्डिंग के बिल्डिंग की जो दीवार होती है उसके सिरे से जो बे विंडोज होती हैं वो बाहर की ओर होती हैं। और रीजन यह है कि it is introduced with a view to provide an increased floor area to allow more seating. मतलब ये इस पर्पज से इसको जो है इंट्रोड्यूस किया गया, मीन्स स्टार्ट किया गया, जिससे कि जो फ्लोर एरिया है उसको बढ़ाया जा सके और उससे जो है लोग अधिक से अधिक जगह मिल सके उनको बैठने के लिए। अब इसका आंसर है पहला, ए इज करेक्ट बट जो आर इज इनकरेक्ट. मतलब जो पहला है वो तो सही है बट जो इसका रीजन है वो गलत है। अब आते हैं नेक्स्ट पर। Warmth of sun rays is advantageous during evening time. मतलब इवनिंग शाम के समय जो होता है, जो सन सनरेज होती हैं वो जो गर्म गर्म होती है सनरेज होती है वो तो उनकी जो वार्मथ होती है मतलब जो गर्मी होती है वो एडवांस लाभदायक है, ठीक है, ये कहा जा रहा है। इसका रीजन क्या दे रहे हैं ये कि evening air contains moisture which absorbs the light and sorry heat and allows the light. मतलब जो शाम की जो एयर होती है, हवा होती है, उनमें मॉइस्चर होता है जो कि हीट को एब्जॉर्ब करता है और लाइट को अलाउ करता है, मीन्स लाइट देता है। इसका आंसर है फोर, दोनों ही गलत है, ए एंड आर दोनों के दोनों ही गलत हैं, ठीक है, क्योंकि ऐसा नहीं होता है कि जो शाम के सनरेज होती हैं वो हमारे लिए लाभदायक होती हैं, ऐसा नहीं होता है।
फिर है कि alternating physically active and quiet activities is developmentally appropriate for children in pre schools. Means जो, अ, प्री स्कूल्स में चिल्ड्रन के लिए, अ, जो फिजिकल, फिजिकल एक्टिव है, एक्टिविटी है, मतलब जो शारीरिक क्रिया है और जो, अ, शांत क्रियाएँ हैं, दोनों को अल्टरनेट में कराना चाहिए। ये क्या होती हैं, जो उनके विकास को, वो उनके विकास के लिए ये अप्रोप्रिएट होती हैं, उचित होती हैं, अगर इनको अल्टरनेट में कराया जाता है तो। इसका रीज़न ये दे रहे हैं कि young children's attention span is short and energy levels high, therefore they require periodic change in activity. जो यंग चिल्ड्रन है उनका जो अटेंशन, मतलब जो वो उनका वो ध्यान देते हैं किसी चीज़ पर, वो जो है शॉर्ट होता है, बट जबकि उनका जो एनर्जी लेवल होता है वो हाई होता है। इसलिए उन्हें जो है जो एक्टिविटी वो कर रहे हैं उनमें जो है एक पीरियोडिक चेंज की आवश्यकता होती है। आंसर देख लेते हैं इनका। पहला, दोनों ही सही हैं, मीन्स कि दोनों में जो वो क्रियाएँ कर रहे हैं, एक्टिविटी कर रहे हैं, उनमें जो है अंतर होना चाहिए, ये उनके विकास, विकास के लिए उचित होता है। अब है ratifying international conventions has impacted legislations, policies and programmes for women and children. Mean जो इंटरनेशनल कन्वेंशंस हैं उनको रेटिफाई जो किया जाता है, ठीक है, उनकी जो अभिपुष्टि की जाती है, अभिसमर्थन किया जाता है, वो वुमेन एंड चिल्ड्रन के लिए जो बनाए गए प्रोग्राम्स और पॉलिसीज़ हैं, जो कानून बनाए गए हैं, उनको प्रभावित करते हैं। अब इनका रीज़न दे रहे हैं कि non compliance with the article in the convention leads to punitive measures against the transgressing state. Means conventions में जो भी आर्टिकल लिखे, लिखे गए हैं, जो भी ठीक है अनुच्छेद उसमें लिखे गए हैं, तो उनका पालन न करने से, उनका पालन न करने से जो आ, ऐसे स्टेट जो कि उल्लंघन करने वाले स्टेट हैं, ठीक है, राज्य हैं, उनके अगेंस्ट में दंडपूर्वक कार्रवाई की जाती है। अगर वो कन्वेंशन में जो भी आर्टिकल लिखे गए हैं उनका पालन नहीं करते तो इसका परिणाम ये होता है कि जो उल्लंघन करने वाले राज्य हैं उनके अगेंस्ट में दंडपूर्वक कार्रवाई की जाती है। तो इसका आंसर देख लेते हैं। पहला है कि both A and R are correct, दोनों ही सही हैं। फिर है a Harvard longitude, sorry, a Harvard longitudinal study done on wellbeing proves that getting a good education is the most important variable for life satisfaction. मतलब, हार्वर्ड में एक लॉन्गिट्यूडनल स्टडी की गई जो कि एक वेलबींग, मतलब जो कि कुशल, कुशलता पूर्वक लोग थे, मतलब जो कुशल लोग थे, अच्छे, अच्छे थे, सॉरी एक मिनट, इसकी हिंदी देख लेते हैं। हार्वर्ड विश्वविद्यालय द्वारा कुशलता के संबंध में किए गए वृहद अध्ययन से सिद्ध होता है कि जीवन में संतुष्टि के लिए अच्छी शिक्षा ग्रहण करना सर्वाधिक महत्वपूर्ण चर है। ठीक है, अब इसका रीजन ये है कि शैक्षणिक जो उपलब्धि का जीवन की सफलता के से सकारात्मक सहसंबंध है। ठीक है, तो इसका आंसर देख लेते हैं क्या है। Second, both A and R are incorrect, दोनों ही गलत है, क्योंकि जरूरी नहीं है कि आपके पास अच्छा, आपने अच्छा एजुकेशन प्राप्त कर लिया, अच्छी शिक्षा प्राप्त कर ली है तो वो आपको लाइफ में सेटिस्फैक्शन ही प्रोवाइड करेगा। ठीक है, क्योंकि लाइफ को सेटिस्फाई करने के लिए आपका जो फिजिकल डेवलपमेंट है, सोशल डेवलपमेंट है, इमोशनल डेवलपमेंट है, ठीक है, और जो साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट है, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, तभी जो है आपकी लाइफ जो है सेटिस्फाई होगी। सिर्फ एजुकेशन से ही या लाइफ को सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता। इम्पॉर्टेंट है बट अकेला ये सिर्फ एजुकेशन ही नहीं ज़रूरी है। और रीज़न जो ये दे रहे हैं कि एकेडमिक अचीवमेंट वो हमारा लाइफ में सक्सेस को मतलब पॉजिटिवली जो है उससे संबंधित होता है, तो ये जो है लाइफ की सक्सेस से सिर्फ एकेडमिक अचीवमेंट से जो है लाइफ में सक्सेस नहीं मिलती है, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन हाँ ये है कि कहीं ना कहीं ये बेनिफिट प्रोवाइड करता है। फिर the modernisation paradigm of development advocates for a change in the mindset of individuals in poor countries. यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि विकास का जो आधुनिकीकरण है वो जो गरीब देशों में लोग रह रहे हैं उनके माइंडसेट में जो चेंज आया है उसको जो है समर्थन प्रोवाइड कर रहा है। ठीक है, मतलब आधुनिकीकरण से ऐसा हो रहा है। और इसका रीजन दे रहे हैं कि modernisation required people to be guided by their cultures and traditions rather than by outside pressure. इसमें बताया जा रहा है कि जो आधुनिकीकरण है required people to be guided, वो उसमें ये आवश्यक है कि लोग जो बाहरी आउटसाइड प्रेशर है, मतलब जो बाहरी दबाव है उसकी अपेक्षा जो उनका कल्चर, उनकी संस्कृति है, जो उनके ट्रेडिशन है, वो उनके द्वारा उनको निर्देशन मिले, ना कि उन पर जो है कोई बाहरी प्रेशर हो। ये कहा जा रहा है कि ये आधुनिकीकरण में इसकी ये आवश्यक होता है। आंसर है इसका पहला A is correct and R is incorrect. Mean जो पहला ये कह रहे हैं ये तो सही है बट इसका जो रीज़न है वो गलत है।
फिर है given are the seven principles of HACCP, arrange them in the correct sequence. इसके बारे में आपको प्रीवियस वीडियोस में बता चुकी हूँ, इसके प्रिंसिपल्स भी हमने बताए हुए हैं और ये एच ए सी सी पी होता क्या है और इसे कौन-कौन से प्रिंसिपल हैं ये सारा मैं बता चुकी हूँ, तो आप वीडियो में जा कर के इसको देख सकते हो। इसका आंसर है सेकंड डी बी एफ। अब देख लेते हैं इसका सीक्वेंस। डी है पहले कंडक्ट अ हजार्ड एनालिसिस, ठीक है। फिर सेकंड है determine the critical control point, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उनको निर्धारित करेंगे। फिर है एफ, उसके बाद जो इम्पोर्टेंट लिमिट्स हैं उनको इस्टेब्लिश करेंगे। फिर है इस्टेब्लिश मॉनिटरिंग प्रोसीजर, फिर मॉनिटरिंग करेंगे। देन इस्टेब्लिश करेक्शन एक्शन, अब जो भी उसके लिए, अ, एक्शन ज़रूरी है वो करेंगे। फिर है पहला इस्टेब्लिश वेरिफिकेशन प्रोसेस, उनको वेरीफाई करेंगे। और finally establish record keeping and documentation procedure. फिर arrange the steps involve in the preparation of cotton fabric in the correct sequence, मतलब कॉटन फैब्रिक को तैयार करते समय किन किन कौन कौन से स्टेप्स होते हैं इनको करेक्ट सीक्वेंस में अरेंज करना है। आंसर है इसका सेकंड। पहले क्या करते हैं, सिंजिंग करते हैं। अब सिंजिंग में क्या होता है, इसको गैसिंग भी बोलते हैं। और इसमें क्या होता है, जो भी, अ, फजी फाइबर होते हैं, मतलब जो रेशे निकलते हैं, अ, यानी फैब्रिक को तैयार करते समय उनको जला दिया जाता है, जिससे कि इवन सरफेस मिलता है, ठीक है। तो पहले ये प्रोसेस किया जाता है, उसके बाद में डीसाइजिंग किया जाता है। डीसाइजिंग का मतलब है कि, उम, फैब-, जो फाइबर है या फैब्रिक है उनमें जो भी, अ, ग्लू या फिर स्टार्च है तो उनको रिमूव कर दिया जाता है। उसके बाद में स्कोरिंग है। स्कोरिंग में क्या किया जाता है, इनमें से जो भी, अ, डर्ट होते हैं, डर्ट है, ऑयल है या फिर कोई भी अदर जो है फॉरेन मटेरियल है उनको रिमूव कर दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद ब्लीचिंग करते हैं। अब ब्लीचिंग में इसमें केमिकल से जो है केमिकल का यूज़ किया जाता है।
अब केमिकल का जो ब्लीचिंग का यूज इसलिए किया जाता है क्योंकि जो भी उसमें फाइबर में नेचुरल कलर होते हैं उनको रिमूव करने के लिए ब्लीचिंग का यूज किया जाता है और जो भी फाइबर में टैनिंग होती है वो भी इससे दूर हो जाती है। इसके बाद में फिर उसको मर्सराइज करेंगे। मर्सराइज इसलिए किया जाता है जिससे कि उनमें चमक आ सके, लस्चर आ सके। लस्चर को बढ़ाने के लिए ऐसा किया जाता है और इससे उनकी स्ट्रेंथ भी बढ़ती है और जो भी डाइज के प्रति उनकी एफिनिटी होती है वो भी इम्प्रूव होती है। फिर इसके बाद टेंटरिंग करेंगे। टेंटरिंग में क्या होता है कि इनमें जो है जो भी फाइबर के वॉर्प और वेफ्ट यार्न्स हैं उनको सेट करने के लिए किया जाता है जिससे वो राइट एंगल पर एक दूसरे के साथ सेट हो जाएं और उनको स्ट्रेच करने के लिए किया जाता है जिससे कि जो फैब्रिक है वो फाइनल डायमेंशन में उन वो सेट हो जाएं, इसलिए टेंटरिंग की जाती है। उसके बाद में फाइनल जो प्रोसेस है वो है कैलेंडरिंग। कैलेंडरिंग जो है वो फाइनल प्रोसेस है और इसमें क्या होता है कैलेंडरिंग में, इसमें जो हीटेड रोलर्स होते हैं उनके बीच से फैब्रिक को पास कराया जाता है जिससे उन पर हीट और प्रेशर वो अप्लाई किया जाता है। इससे वो फ्लैट हो जाते हैं, ग्लॉसी होते हैं और उनका जो सरफेस है वो स्मूथ हो जाता है। और जितना जो हीट और प्रेशर की डिग्री जितनी अधिक होगी उतना ही लस्चर भी अधिक होगा। तो ये है कॉटन फैब्रिक को तैयार करते समय इन इन स्टेप्स को अप्लाई किया जाता है। फिर arrange the following steps of controlling in sequential order, मतलब कंट्रोलिंग, कंट्रोलिंग में कौन कौन से स्टेप्स होते हैं उनको एक सीक्वेंस में लगाना है। आंसर है इसका third, A B C D and E. पहले है ए, एस्टैब्लिशिंग स्टैंडर्ड्स। स्टैंडर्ड पहले उसको कोई जब भी हमको कंट्रोलिंग करनी है तो उसके लिए पहले एक स्टैंडर्ड हम इस्टेब्लिश करेंगे, ठीक है। उसके बाद में उस स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग जो भी लोग काम कर रहे हैं उसमें जो भी स्टाफ है उनके परफॉर्मेंस को मेज़र करेंगे। उसके बाद में उस स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग जो है उनके परफॉर्मेंस को कंपेयर करेंगे। फिर जो उनका परफॉर्मेंस लेवल है वो उस स्टैंडर्ड से कितना डेविएट हो रहा है उनका परफॉर्मेंस, इसको मेज़र करेंगे। फिर फाइनली जो है टेकिंग करेक्टिव एक्शन, फिर इसके लिए जो भी एक्शन की ज़रूरत होगी वो लेंगे।
फिर arrange the reproductive process in sequence. पहला आंसर है B E D F C E. पहले क्या होता है? स्पर्मेटोजेनेसिस एंड oogenesis होता है, मीन स्पर्म का फॉर्मेशन होता है और ओवरी का फॉर्मेशन होता है, सॉरी स्पर्म का फॉर्मेशन होता है और ओवम का फॉर्मेशन होता है। फिर उसके बाद में ओवुलेशन के प्रोसेस होती है, मीन्स एक आ, का निर्माण होता है। फिर है डी, फिर जब वो अंडे देने लगते हैं देन जो है फर्टिलाइजेशन होता है, फिर स्पर्म और ओवम का जो है वो फर्टिलाइज होते हैं। उसके बाद में जर्मिनल पीरियड आता है, ठीक है, उसके बाद में आता है एम्ब्रियोनिक पीरियड, इसमें एम्ब्रियो डेवलप होता है, और फाइनल में फिर ये आता है फीटल पीरियड, ठीक है, इसमें फीटस डेवलप होते हैं। और in the following learning experience in decreasing order of learning as per Edgar Dale's cone of experience. अब एडगर डेल के अकॉर्डिंग जो भी हम हमारी लर्निंग प्रोसेस होती है, ठीक है, तो उन एक्सपीरियंस मतलब किस तरीके से हम लर्निंग एक्सपीरियंस के द्वारा सीखते हैं उनको डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। आंसर इसका फोर, ठीक है। तो पहले है D C E B A F, D decreasing order में करना है। तो पहले है design and conduct collaborative lesson, ठीक है, मीन्स डिक्रीजिंग ऑर्डर का मतलब सबसे पहले हम किस चीज़ से जल्दी सीखते हैं, तो सबसे पहले सीखेंगे डिज़ाइन। जब भी हम साथ में मिल करके जो है कोई कोई भी चीज़ को डिज़ाइन करते हैं, उसको कंडक्ट करते हैं, तो उससे ज़्यादा हम सीखते हैं। क्योंकि इसमें क्या होता है कि हमसे अगर कोई फॉल्ट हो गई, कोई गलती होती है तो, और हमारे अंदर कोई दूसरी क्वालिटी है और जो दूसरा पर्सन है उसके अंदर हो सकता है जो हमारे अंदर कमी है वही उसके अंदर क्वालिटी हो, तो इस तरीके से क्या होता है जो आप कई लोग मिल करके जब काम करते हैं तो उसमें जो है वो बेटर होता है और हम और ज़्यादा सीखते हैं, हम उनसे भी सीखते हैं जो काम कर रहे हैं उससे भी सीखते हैं। फिर आता है डी के बाद है C participate in hands on workshop, means workshop में अगर हम इन हैंड पार्टिसिपेट करते हैं, पर्सनली जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो उससे भी हम जल्दी सीखते हैं। फिर आता है वॉच अ डिमॉन्स्ट्रेशन। डिमॉन्स्ट्रेशन का मतलब है कि अगर हम कोई चीज़ करके दिखाता है, डिमॉन्स्ट्रेट करके दिखाता है, साथ में वो चीज़ें वो कर रहा है बनाकर, कोई भी चीज़ बना करके वो हमारे सामने हम देख भी रहे हैं वो किस तरीके से वो काम कर रहा है, वो चीज़ देखते हैं तो ज़्यादा सीखते हैं। फिर उसके बाद में आता है अटेंड एन एग्जीबिशन, मतलब एग्जीबिशन को अगर हम अटेंड कर रहे हैं वहाँ पर जा करके, वहाँ पर कोई करके हमको नहीं दिखाता है बट वो हम देख करके भी उसको सीखते हैं। फिर आता है पहला वॉच वीडियोस। वीडियो को देख करके, क्योंकि ये ऑडियो विजुअल एड्स होता है तो इसमें हम देखते भी हैं सुनते भी हैं। फिर आता है हियर अ रेडियो प्रोग्राम। फिर उसके बाद में सबसे लास्ट है रेडियो प्रोग्राम, मीन्स इसमें हम सिर्फ सुन करके सीखते हैं, तो ये सबसे लो लेवल का होता है। अब arrange the following development campaign या फिर programme in the chronological order of their inception, means जिस ये जो अभियान दिए गए हैं तो उनको बढ़ते हुए क्रम में लगाना है कि जिस जिस ईयर में वो आए हुए हैं तो सबसे पहले कौन आया, फिर उसके बाद उसके बाद। इसका आंसर है फोर, सी ए बी डी। अब देख लेते हैं आंसर। सी यानी कि जो सर्व शिक्षा अभियान है वो आया है 2002 में, फिर उसके बाद में आया है स्वच्छ भारत अभियान 2 अक्टूबर 2014 में आया है। उसके बाद में आया बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान 22 जनवरी 2015। फिर है अनीमिया मुक्त भारत अभियान जो कि 2018 में आया है। तो पहले सर्व शिक्षा अभियान आया, फिर स्वच्छ भारत अभियान आया, फिर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आया, और सबसे जो रिसेंट का है वो है अनीमिया मुक्त भारत अभियान। अब इसे मैच कराना है, लिस्ट वन और लिस्ट टू दी गई है, बट जो इसका आंसर दिया गया था वो था वो कैंसिल कर दिया गया है और इसके मार्क्स जो है वो सबको दिए गए हैं। तो इसका देख लेते हैं इसका सही आंसर क्या है। जो zero to six month infant है इसमें कैलोरी की रिक्वायरमेंट दी गई है पर केजी। तो जीरो टू सिक्स मंथ जो इन्फेंट है उनको 92 किलो कैलोरी पर केजी दी गई है, जिसका इन्होंने ये ऑप्शन दिया हुआ है। और जो मॉडरेटली एक्टिव एडल्ट मेल है उनको 45.5 किलो कैलोरी पर केजी देना होता है, जिसका यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिया गया है। और 16 टू 17 ईयर ओल्ड बॉय के लिए 54.5 की आवश्यकता होती है, वो भी यहाँ पर नहीं दिया गया है। और चाइल्ड 4 टू 6 ईयर्स के लिए 75 किलो कैलोरी पर केजी की रिक्वायरमेंट होती है, जो कि दिया गया है। और इन्फेंट 6 टू 12 मंथ्स के लिए 80 किलो कैलोरी की रिक्वायरमेंट होती है, वो भी यहाँ पर नहीं दिया है। इस वजह से इस क्वेश्चन को कैंसिल कर दिया गया है।
क्योंकि इसमें प्रॉपर ऑप्शन नहीं दिए गए हैं, जो जो सही ऑप्शन है वो नहीं दिए गए हैं। फिर है इसमें लिस्ट वन लिस्ट टू दी गई, अब इसको मैच कराना है। अब देख लेते हैं, आंसर है इसका थर्ड। पहला है फूड एलर्जी, फूड एलर्जी में आता है ट्री नट। ट्री नट से फूड एलर्जी, ट्री नट जो कि पेड़ पर नट्स होते हैं वो उनको ट्री नट बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि कैश्यू आ गया, आपका आलमंड आ गया, तो तो ये पिस्ताचियो है, ये सारे ट्रू नट हो, ट्री नट इनको बोलते हैं, तो इनसे फूड एलर्जी हो सकती है। फिर है फूड पॉइजनिंग, जिसमें है बॉटलिज्म, साल्मोनेला बॉटलिज्म से जो है फूड पॉइजनिंग हो सकती है। और फिर सी है food spoilage, curdled milk, mean जब जो दूध फट जाता है तो उससे फूड इन्फेक्शन हो सकता है, सॉरी वो फूड स्पॉइलेज का जो है एग्जाम्पल है, जो मिल्क का फट जाता है। फिर है फूड इन्फेक्शन, इसमें है हेपेटाइटिस ए हो सकता है इन्फेक्शन के कारण, और फूड कंटामिनेशन के कारण, ये किस वजह से होता है, हैवी मेटल्स के कारण जो है फूड कंटामिनेशन हो सकता है। फिर है आंसर है सेकंड इसका, एंटी स्टैटिक में दिया गया है प्रोवाइड्स कंफर्ट एंड सेफ्टी, मतलब यहाँ पर ये दिए गए हैं, इनकी करेक्टरिस्टिक दिए गए हैं फाइबर के। अब है एंटीस्टैटिक, जो एंटीस्टैटिक जो फाइबर होते हैं, ठीक है, वो कंफर्ट और सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं, और जो वाटर रेपेलेंट होते हैं वो प्रोटेक्टिव फिनिश देते हैं, ठीक है, वाटर रेपेलेंट फिनिशिंग में आता है। और slip resist slip resistance alters durability, durability को ये चेंज कर सकते हैं। और जो गिगिंग है उसमें आता है क्रिएट लक्ष्य, सॉरी टेक्सचर, ये गिगिंग का मतलब होता है टेक्सचर क्रिएट करना, ठीक है। फिर है list one and list two, answer है थर्ड।
पहला है बिलियर्ड क्लॉथ, ये किस लिए होता है? सॉरी, टेबल कवरिंग के लिए, मीन मेज पोश के लिए जो है बिलियर्ड क्लॉथ का यूज़ किया जाता है। बर्लैप, ये बैग वगैरह बनाने के लिए, बैग बनाने के लिए इनका यूज़ किया जाता है। चाइना सिल्क इनका यूज़ किया जाता है लिंगरी के लिए, ठीक है। और हक इसका यूज़ किया जाता है टॉवल्स बनाने के लिए। फिर है इसका आंसर है फर्स्ट। क्लासिकल मैनेजमेंट थियरी में थियरी दी गई है और उनके फाउंडर दिए गए हैं। क्लासिकल मैनेजमेंट थियरी दी गई है मैक्स वेबर के द्वारा और ह्यूमन रिलेशंस थियरी दी गई है एडगर हेनरी सेन के द्वारा और नियो क्लासिकल मैनेजमेंट थियरी दी गई है मैकग्रेगर के द्वारा। मॉडर्न मैनेजमेंट थियरी दी गई है पी आर लॉरेंस के द्वारा और डिसीजन थियरी दी गई है सिमोन के द्वारा। ओके, अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसका आंसर है फर्स्ट। सॉफ्ट फ्लोर, ये कारपेट मीन्स जो कारपेट होते हैं वो सॉफ्ट फ्लोर देते हैं, ये जो फ्लोरिंग होती है वो सॉफ्ट होती है। और रग ये एरिया रग के लिए यूज़ किए जाते हैं, एरिया रग के लिए रग का यूज़ किया जाता है। और हार्ड फ्लोर, जो मार्बल से फ्लोर बनते हैं वो हार्ड होते हैं और जो साउंड प्रूफ फ्लोर होते हैं वो किससे बनते हैं? रबर फ्लोरिंग से। रबर से जो फ्लोरिंग की जाती है वो साउंड प्रूफ होते हैं। आर्टिकल दिए गए उनमें क्या क्या चीज़ें हैं देख लेते हैं। पहला आंसर है आर्टिकल 21 ए, ये आप सभी जानते होंगे, इसके अंदर आता है free and compulsory education. Article 23 में prohibition of traffic in human beings. Article 24 में एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन और आर्टिकल 45 में early childhood care and education ये आता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
यहाँ पर स्टडीज दी गई हैं और उनका करेक्टरिस्टिक दिया गया है। इसमें आंसर है फर्स्ट। इन्फेंसी में क्या होता है, ऑब्जेक्ट परमानेंस होता है, इसको हम बता चुके हैं वीडियो में, आप देख सकते हो। फिर प्री स्कूल ईयर्स में क्या होता है, थर्ड है सेंट्रेशन आ जाता है, किसी एक चीज़ पर वो सेंटर्ड हो जाते हैं, केंद्रित हो जाते हैं। फिर सी में है मिडिल चाइल्ड में क्या होता है, फोर्थ कंक्रीट ऑपरेशन थिंकिंग आ जाती है। और एडोलसेंस में क्या होता है, साइकोसोशल मोरेटोरियम, जो कि मार्सिया के द्वारा दिया गया है, उन्होंने बताया हुआ है एडोलसेंस के उन्होंने चार स्टेटस दिए गए हैं, तो उसको मैंने बताया हुए हैं, आप देख सकते हो, उसको पढ़ सकते हो, वीडियो में मैंने बताया हुआ प्रीवियस वीडियो में कि उन्होंने कौन कौन से स्टेटस, चार स्टेटस दिए हैं एडोलसेंट के, उसके बारे में मैंने बताया है, आप देख सकते हो। फिर है इसका आंसर है सेकंड, एनकल्चरेशन में आता है third, transmission of family values में इसमें क्या होता है, जो फैमिली वैल्यूज़ होती हैं उनको पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफ़र किया जाता है, एनकल्चरेशन में होता है। फिर एथनोसेंट्रिसिज्म में क्या होता है, फोर्थ अंडरमाइनिंग अदर कल्चर्स, जो दूसरों की कल्चर होती हैं उनकी उपेक्षा की जाती है। फिर स्टीरियोटाइपिंग में क्या होता है, पहला fixed notions about cultures, cultures के लिए एक फिक्स्ड थॉट होती है, ठीक है। फिर होता है एक एकल्चरेशन, इसमें क्या है, process of learning about other cultures, में जो दूसरों के कल्चर हैं उनके बारे में सीखते हैं। फिर है यहाँ पर इसका आंसर है थर्ड, ऑर्गेनाइजेशन दिए गए हैं, ठीक, और उनका काम क्या है ये दिया गया है, क्या क्या फंक्शन उनके। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का काम क्या है, पब्लिक हेल्थ, और FAO का क्या काम है, प्रोटेक्शन ऑफ हंगर, ठीक है। UNESCO का क्या काम है, preservation of world cultural heritage, और UNHCR का क्या काम है, प्रोटेक्शन ऑफ डिस्प्लेस्ड पीपल, और UNICEF का क्या काम है, प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन। ये आप सभी जानते हो। मैं बता देती हूँ कि इसका जो है ईयर क्या है और इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो कहाँ कहाँ पर हैं। आप जो WHO है वो उसकी जो, जो एस्टेब्लिशमेंट एस्टेब्लिश हुआ है वो सेवन्थ अप्रैल 1948 में हुआ है। इसका ये 1948 है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो जेनेवा में है। फिर FAO है, इसका फुल फॉर्म है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। ये 16 अक्टूबर 1945 को इस्टेब्लिश हुआ है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो रोम इटली में है।
और 16 अक्टूबर को ही जो है वर्ल्ड फूड डे भी मनाया जाता है। फिर है UNESCO. UNESCO को बोलते हैं United Nations Educational Educational Scientific and Cultural Organization, जिसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर है 4 नवंबर 1945 और इसका जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस में है, पेरिस फ्रांस में। फिर आता है U N H C R, इसका फुल फॉर्म है United Nations High Commissioner for Refugees. इसका जो फॉर्मेशन हुआ है वो 14 दिसंबर 1950 में हुआ है। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में स्विट्जरलैंड में है। और UNICEF, इसका आप जानते होंगे, इसका फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड, जिसका फॉर्मेशन हुआ है 11 दिसंबर 1946 में। हेडक्वार्टर है इसका न्यूयॉर्क। और UNICEF को जो प्रीवियसली इसको कहा जाता है United Nations International Children's Emergency Fund, but अभी जो है रिसेंट में अब इसको यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड कहा जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इसमें पैरा दिया गया है, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट है। What is the role of ASHA? Answer इसका पहला, access to health care of pregnant women at household level. इसका मैं आंसर आपको दिखा देती हूँ पैरा में कहाँ पर है। ये ऑब्जेक्टिव्स दिए गए हैं। Objectives include access to health care at household level through local women in age group of 25 to 40 years known as ASHA. ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Cash transfer to women in JSY यानी Janani Suraksha Yojana are to cover which of the following visible cost during delivery. Visible किन किन विजिबल कॉस्ट को ये इंक्लूड करता है? इसका आंसर ड्रग्स सप्लाई। आंसर दिखा देते हैं इसको। विजिबल कॉस्ट पूछा है यहाँ पर, ठीक है, ये देख लीजिए, यहाँ दिया गया था amount is given at और immediately after the delivery and is mean to defray the expenses both visible. तो विजिबल में क्या है? ड्रग्स सप्लाईज एंड ट्रांसपोर्ट आता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Following are the components of JSY. Janani Suraksha Yojana के कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं? इसका answer third A B and C. To encourage hospital deliveries, ठीक है, फिर improved access to obstetric care, और है तीसरा कैश ट्रांसफ़र। ये तीनों जो है इसकी मेन कंपोनेंट्स हैं, तो ये आप पैरा में देख सकते हो और वैसे भी आपको पता होगा कि इसके कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं। फिर है what are the rationale of providing care to pregnant women under J S Y. ठीक है, जे एस वाई के अंदर जो प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं उनको जो केयर प्रोवाइड किया जा रहा है वो किस लिए प्रोवाइड किया जाता है, उसका रीज़न क्या है। आंसर है इसका four, A B and C. ठीक है, किस लिए प्रोवाइड किया जाता है, जिससे कि एसेस टू इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी, ठीक है, उनको इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी के लिए वो उनको, उनको प्राप्त हो सके, उसमें वहाँ पर डिलीवरी हो सके कि जो होम डिलीवरी होती है वो हार्मफुल रहती है। फिर है मैटी, सॉरी यहाँ पर गलत हो गया, ये मैटरनल मॉर्टेलिटी होगा। मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट को कम करने के लिए और जो नियोनेटल मॉर्टेलिटी रेट है उसको कम करने के लिए, इसलिए इनको जो है जे एस वाई के अंदर प्रेग्नेंट वुमेन को केयर प्रोवाइड की जा रही है। ठीक है, तो ये हो गया, ये क्वेश्चन हो गए। और आ, एक चीज़ मैं भूल गई थी इसमें बताने के लिए, जो फाइबर और डाइस के बारे में, तो यहाँ पर नेचुरल ये हमने कुछ आ, जो है सर्च किए हुए फाइबर एंड डाइस कौन कौन से, ये आप जरूर पढ़ लीजिएगा क्योंकि ये हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। फाइबर दिए होते हैं और उनमें कौन सी डाई यूज़ की जाती है उनके लिए, तो ये नेचुरल fibres दिए गए हैं और उनके लिए कौन कौन सी डाई का यूज़ किया जाता है वो दिया गया है। फिर है मॉडिफाइड सेलुलर सेलुलोज फाइबर दिए गए हैं, ठीक है, और उनके लिए किन किन डाई का यूज़ किया जाता है, और ये सिंथेटिक fibres और उनके लिए किन किन डाई का यूज़ किया जाता है। ओके, सो अब ये फाइनल, फाइनल पार्ट था, जो जून 19 का ये फाइनल पार्ट था। अब इसके बाद में हम दूसरा पेपर लेकर के आएंगे। सो, अगर आपको ये पसंद आ रहा है और आपके लिए हेल्पफुल हो रहा है, so please like, share and subscribe. Thank you so much.